होशे भविश्वक्ता की पुष्थक अध्याय दो इसलिए तुम लोग अपने भाईयों से अम्मी और अपनी बहिनों से रूहामा कहो अपनी माता से विवाद करो क्योंकि वहा मेरी स्त्री नहीं और न मैं उसका पती हूँ वह अपने मुहपर से, अपने चनालपन को और अपनी चातियों के बीच से विविचार को अलग करें। नहीं तो मैं उसके वस्तर उतार कर उसको जन्म के दिन के समान नंगी करूंगा। और उसको जंगल के समान और मरुभुमी सरीखी बनाऊंगा और प्यास से मार डालूंगा और उसके लड़के बारों पर भी मैं कुछ दया न करूंगा क्योंकि वे कुकर्म के लड़के हैं अर्थात उनकी माता ने चिनाल किया जिसके गर्भ में वे पड़े उसने लज्जा के योग्य काम किया है उसने कहा कि मेरे यार जो मुझे रोटी, पानी, उन, सन, तेल और मद्य देते हैं उन्ही के पीछे मैं चलूगी इसलिए देखो मैं उसके मर्ग को काटो से रुद्धूंगा और ऐसा बाड़ा खड़ा करूंगा कि वह राह न पा सकेगी और वह अपने यारों के पीछे चलने से भी उन्हें न पाएंगी और उन्हें ढूनने से भी न पाएंगी तब वह कहेगी मैं अपने पहले पती के पास फिर जाओंगी क्योंकि मेरी पहली दशा इस समय के दशा से अच्छी थी वह तो यह नहीं जानती कि अन्न नया दाख मधो तेल मैं ही उसे देता हूँ और उसके लिए वह चांदी सोना जिसको वे बाल देवता के काम में ले आते हैं मैं ही बढ़ाता हूँ इस कारण मैं अन्न की कृतु में अपने अन्न को और नए दाख मधो के होने के समय में अपने नए दाख मधो को हर लूँगा और अपना उन और सन भी जिन से वह अपना तन धापती है, छीन लूँगा, और अब मैं उसके यारों के सामने उसके तन को उगाड़ूँगा, और मेरे हाथ से कोई उसे न छुड़ा सकेंगा, और मैं उसके पर्ब, नए चांद और विश्राम दिन आदी समय सब नियत समयों के उच्सव का अंतकर दूँगा, और मैं उसकी दाखनताओ और अंजिर के वुक्षों को, जिनके विशे वह कहती है कि यहाँ मेरे छिनाल की प्राप्ति है, जिसे मेरे यारों ने मुझे दी है, ऐसा बिगाड़ूगा कि वे जंगल से हो जाएगे, और बनपशिव उन्हें चर डालेंगे, और वे दिन जिन में वह बाल देवताओ के लिए धूब चलाती और नत और हार पहने, अपने यारों के पिछे जाती और मुझे को भूल रही थी, उन दिनों को दंड मैं उसे और वहां उसे शान्ती की बाते करूंगा, और मैं उसको दाक की बारिया वही दूँगा, और आकोर की तराई को आशा का द्वार कर दूँगा, और वहां वहां मुझे से ऐसी बाते कहेंगी, जैसी अपनी जवानी के दिनों में अर्थात मिस्तर देश से चले आने के समय कहत क्योंकि मैं उसे बाल देटाओं के नाम भविश में लेने न दूँगा और न उनके नाम फिर स्मरण में रहेंगे और उस समय मैं उनके लिए बनपशुओं और आकाश्य पक्षियों और भुमी पर रहेंगने वाले जन्तु के साथ वाचा बांदूँगा और धनुश्य और तलवार तोड़ कर युद्ध को उनके देश से दूर कर दूँगा और ऐसा करूँगा कि वे लोग निडर सोया करेंगे और मैं तुझे सदा के लिए अपनी स्त्री करने की प्रतिग्या करूँगा और यहाँ प्रतिक्षा धर्म और न्याय और करुना और दया के साथ और तु यहाँ का ज्यान पाएगे और यहाँ की यहवानी है कि उस समय मैं तो आकाश की सुनकर उसको उत्तर दूँगा और वहाँ प्रत्वी की सुनकर उसको उत्तर देगा और प्रत्वी अन्ना नए दाख मधू और ताजा तेल की सुनकर उनको उत्तर देगी और यह इज दया करूँगा और लोव में से कहूँगा कि तू मेरी प्रजा है और वह कहेगा है मेरे परमेश्वर